Final का opposite word kya hota है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Final का मतलब होता है अंतिम और अंतिम का उल्टा होता है शुरुआती। तो शुरुआती को हम English में initial कह सकते हैं, I N I T I L initial, या preliminary भी आप कह सकते हैं। Preliminary का मतलब होता है शुरुआती या प्रारंभिक। तो जैसे कि आप ये कह सकते हैं they submitted their final report, यानी कि उन्होंने अपनी अंतिम report सबमिट की। तो इसका उल्टा हम कहेंगे they submitted their initial report, यानी कि उन्होंने अपनी प्रारंभिक report या शुरुआती report सबमिट की। या फिर आप कह सकते हैं the team met for their final discussion, यानी कि टीम जो है वो अपने अंतिम विचार विमर्श के लिए मिली। तो इसका उल्टा हम कहेंगे the team met for their preliminary discussion, यानी कि जो टीम है वो अपने प्रारंभिक या आरंभिक जो discussion है या विचार विमर्श है उसके लिए मिली।
अब आप ऐसे ही किसी भी word का मतलब hindi और English में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस word का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को subscribe करें और बेल आइकन को प्रेस करें।